नमस्कार मैं तरुन वर्मा दिल्ली में क्लिनिकल साइकॉलोजेस्ट हूँ और इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा एक रिसेंट खबर के बारे में जो एम्स से आई है जिसमें पहली बार कोविड-19 की वज़े से दिमाग पर पढ़ने वाले असर को रिपोर्ट किया ग एंसेफलाइटीज, कावासाकी लाइक डिसीज, गिलेन बार सिंड्रोम, कुछ ऐसे हेल्थ कॉम्लिकेशन हैं जिससे की बच्चे जिनमें कोविड-19 पॉजिटिव आया है टेस्ट करने पर वो इन लक्षनों से अक्सर पीडित होते हैं दिल्ली में स्थित All India Institute of Medical Sciences, AIMS में पहला एक केस आया है COVID-19 की वज़े से जिसमें ब्रेंग में नर्फ डेमेज हुआ है एक 11 साल की लड़की में जिसकी वज़े से उसकी देखने की शक्ती कम हो गई है डॉक्टर जो है Child Neurology Division में वो इसके बारे में केस रिपोर्ट पब्लिश करने का सोच रहे हैं और उन्होंने इस पर काफी बारी की से अब्सर्व किया है इस लड़की को उन्होंने काया कि COVID-19 इंफेक्शन की वज़े से Acute Demyelinating Syndrome ADS देखने में आया है 11 साल की लड़की में यह पहला केस है जिसको पीडियाट्रिक बच्चों के एज ग्रूप में रिपोर्ट किया जा रहा है वह कहते हैं कि हमारे जो nerves होती है उनके उपर एक protective layer होती है जिसे myelin कहते हैं जो brain में messages को पहुँचाने का काम करते हैं उसमें help करते हैं और उसको smoothly एक जगे से दूसी जग हैं वो ठीक से जा नहीं पाते ब्रेन के cells ठीक से काम नहीं कर पाते और इसके लावा बहुत सारे जो neurological functions हैं इस पर प्रभाव पड़ता है इस damage का जिसमें vision देखने की शक्ती muscles का movement मासपेश्यों में कमजोरी और हमारे जो senses हैं जैसे कि महसूस करना, खाना, टेस्ट करना, सू इसमें loss of vision हुआ था, हमें ऐसा देखने में आया, MRI ने ऐसा बताया कि उसको ADS हुआ है, जो कि एक नया manifestation है जो बच्चों में देखने में आया है, अब हम इससे ये कह सकते हैं कि जो coronavirus है, वो lungs के साथ साथ ब्रेन को भी बहुत जादा effect करता है, हम इस case report को वो कह रहे हैं कि हम publish करने का सोच रहे हैं, जिसमें हमने COVID-19 की वज़े से brain पर बच्चों में पढ़ने वाले ससर को देखा है, वहां की एक child neurology division की डॉक्टर है शेफाली गुलाटी, pediatric department में काम करती हैं, उन्होंने ऐसा का है, लड़की का जो treatment है वो डॉक्टर गुलाटी की ही देखरेक में चल की थी, एम्स के जो डॉक्टर हैं, वो एक और COVID-19 ऐसे ही positive teenager का इलाज कर रहे हैं, लड़की है 13 साल की, जिसने भुखार की तकलीफों को complaint किया था, और साथी साथ encephalopathy, दिमाग में सूजन, inflammation हो जाती है, उसकी भी उसने complaint शो की थी, उसका भी treatment चल रहा है, और डॉक्टर अभी भी यह देखने की कोशिश कर रहे हैं कि COVID-19 की वज़े से जो उसके दिमाग पर जो असर पड़े हैं, वो किस तरह के symptoms ला रहे हैं, और किस हद तक ला सकते हैं, और क्या यह जो है सब direct COVID-19 की वज़े से ही हुआ है, क्या, epilepsy, encephalitis, kawasaki like disease, gillen bar syndrome, यह कुछ ऐसे symptoms हैं, disease बिमारियां हैं जो अक्सर COVID-19 positive patients में पाए जाते हैं और बच्चों में अक्सर खास कर देखने में आते हैं, कुछ हिन में से ऐसी brain conditions हैं, जो भहत ही घातक प्रभाव डालती हैं, बच्चों के long term में, लंबे समय में जो उनका जो neurodevelopmental growth होगी, उनमें जो विकास संबंधी जो जरूरते हैं, जो उनके जो विकास normal होना चाहिए, उसमें असर डालती हैं और जिस वज़े से उन बच्चों का ठीक प्रकार विकास नहीं हो पाता, इस वज़े से इन बच्चों को लगातार follow-up treatment की जरुत होती है, जो कि एक बहुत बड़ा challenge हो सकता हैं इंडिया जैसी जिसमें जो pediatric neurologist हैं, उनको जो परिशानिया face करनी पड़ती हैं, उसके बार में बताया था, किसी developing country में, और उनने का था कि ये बहुत ही बड़ी समस्या होती है, इंडिया जैसी किसी country में, कुछ ही ऐसे centers हैं, AIMS जैसे, जहां पर सुभे शाम बच्चों का neurology का department चलता है, बहुत ही मुश्किल से उनको ये सुविधाय मिल पाती हैं, इस वज़े से वो डॉक्टरों से contact नहीं कर पाते, बवजूद इसके कि कुछ hospitals वो services provide कर रहे हैं, इसके अलावा बहुत सारे ऐसे specialized facilities हैं, जहां पर dietary therapy और surgery दी जा रही है, बच्चों को अच्छा खान पान कैसे द पाते हैं, तो उनके लिए कुछ ऐसे facilities हैं, जो चल रही हैं, पर वो भी कुछी centers पे हैं, वो भी बहुत जादा मदद नहीं दे पाते हैं, वो ये कहते हैं कि आने वाले समय में, जो इन लोगों की जो neurological problems आएंगी, बच्चों की और बड़ों की भी, उसको लेकर जो facilities हैं, जो treatment हैं, वो इंडिया में बहुत बड़ी समस्या बनने वाला है, आगे आने वाले समय में, तो COVID-19 की वज़े से अगर हम इस तरह की और भी बहुत सारी परिशानिया देखेंगे, तो बहुत मुश्किल होगा neurological disorders को control कर पाना, हमें problem केरें समझ बारे हैं, हमारी जो telemedic in help line है, वे बताते हैं, जो कि बच्चों की neurological issues पे काम करती है, उसमें रोज हमें कम से कम 25 ऐसी call मिल रही है, on an average, आम तोर पर, जबकि पहले कह रहे हैं, मुश्किल से 8-10 ही मिलती थी, तो आने वाले समय में, वो बहुत बड़ी problem हो सकती है, जब हम COVID-19 के जो survivors हैं, बच्चे उनको treat करेंगे, यहां तक कि जो non-COVID वाले बच्चे हैं, उनमें भी हमें इतनी problem आती है, उनको tackle करना भी हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो जाएगा, जिनमें neurological conditions है, जिनको की बहुत ज़ादा immediate attention की जरूत होती है, बहुत ध्यान देने की जरूत होती है, तो हमारे जो healthcare workers ह है, वो यह बताते हैं, कि वो 24 गंटे काम करने में busy हैं, लगे हुए हैं, उनको training भी दी जा रही है, कि किस तरह के से बच्चों में इस तरह के neurodevelopmental issues है, उनको पहचान की जाए, उसका इलाज किया जाए, और teleconsultation के थूरू, telemedicine, telecounseling के थूरू, जादा से जादा लोगो को approach किया जाए, उन तक पहुचा जाए, ताकि at least उनकी problems समझ में तो आजाए, दिख तो जाए, identify तो हो जाए, उनको सुन तो लिया जाए, at least, वो कह रहे हैं कि अभी हमारे को नहीं पता कि कितना extent है इस problem का, कितनी गंभीर है problem, इसलिए हम ये भी नहीं जान सकते कि कि कितना पैसा इसमें खर्च किया जाना चाहिए, कितना fund सरकार से लिया जाना चाहिए, पर हाँ, इस पर सोचने जैसा जरूर है, इस पर और जादा ध्यान देने की, और जादा विचार करने की जरूरत बहुत है, इस पर और जादा studies पब्लिश होने की, case reports आने की जरूरत बहुत ज उमीद है आपको ये जानकारी पसंद आई होगी, आपको help करेगी, धन्यवाद.